हेलो दोस्तो वेलकम टो माई चैनल घरीलो नुस्खे दोस्तो रोज की तरह हैं आज भी मैं आपको बालों के लिए कुछ टिप्स बताऊंगा जिसमें आप अपने बालों को सेहत मन बना सकते हैं प्रोटीन ट्रीटमेंट से तो चलिए बात करते हैं उसके बारे में दमकती चह प्रोटीन के कारण आपके बालों की नमी छिन जाती है जिससे बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं बाल प्रोटीन से बने होते हैं और इन्हें फिर से नमी युक्त स्वस्त और सुन्दर बनाना है तो इसके लिए प्रोटीन जरूरी है प्रोटीन आप अपने भोजन के मा और कैसे प्रोटीन बालों की जड़ों को मुलायम बनाने के साथ ही इन्हें मजबूती परदान करता है सैलून में प्रोटीन ट्रीटमेंट कराने पर यह काफी महंगा होता है सेलून में जाकर महंगा प्रोटीन ट्रीटमेंट कराने के बजाए आप घर में भी इसे आजवा सकते हैं घर पर ही किया गया ट्रीटमेंट की फायती होता है बालों के लिए घर पर त्यार किया गया प्रोटीन ट्रीटमेंट प्रिकृतिक होता है जो बहुत लाबदायक होता है आप इसे नियमित इस्टिमाल से स्वास्थे और मुलायम अपने बालों को बना सकते हैं तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में आपको आखिर इसके लिए प्रोटीन ट्रीटमेंट के लिए आपको क्या करना होगा अंडे का मास्क त्यार करना है बालों के लिए अंडा प्रोटीन का एहम स्त्रोथ है अंडे का पीला भाग जर्दी जिसे वसा और प्रोटीन से बरपूर होता है जो काफी moisturizing होता है अंडे का सफेद भाग सफेद bacteria और खाने योग्य एंजाइमों से भरा होता है जो बालों और उनकी जड़ों को मजबूत करता है नॉर्मल बालों के लिए एक अंडे का प्रयोग करें यदि आपके बाल तैलिये हैं तो अंडे के सफेद भाग का इस्तिमाल करना काफी रहेगा बालों पर केवल अंडे के इस्तिमाल के साथ ही इन्हें अन्य प्रोटीन के साथ मिला कर भी यूज़ कर सकते हैं इस प्रकार का treatment हफते में एक बार करना चाहिए दही आप बालों को protein treatment देकर मुलायम बनाने के लिए दही जैसे डेरी उतपादों का भी उप्योब कर सकते हैं दही में मुझूद लैक्टिक एसिड बालों की जड़ों को मजबूत होने के करने के साथ साथ बालों को मुलायम भी बनाता है असरदर कंडिशनिंग protein treatment के लिए अंडे और दही को मिला कर लगाएं बालों में तीन बड़ी चमच मलाई या दही की मसाज करें इसे 20 मिनिट के लिए लगा रहने दे और फिर शैंपू कर लें आप इस treatment को परतेक सब्ताग कर सकते हैं मेनोज और एवाकोडा मेनोज तेल अंडे से बना होता है यहें बालों के लिए बहतर मस्चराइजिंग का काम करता है एवाकाडो में मुझूद उच्छ वसा समगरी बालों को कम शुष्क बनाता है और बालों के तूटने के खत्रे को कम करता है दो बड़ी चमच मेनोज और आधे मसले हुए एवाकाडो को एक कटोरी में तब तक फैटें जब तक की वह क्रीमी मलाईदार ना हो जाए अब इस कंडिशनर को बालों की जड़ों से लेकर किनारों तक लगाएं यह सभी बालों पर उचित परकार से लगाएं जाए इसकेलिए कंगी का यूज भी कर सकते हैं तो दोस्तो ये थे फाइदेशे मन नुस्खे जो आपके बालों को सुष्थ सुदर घने और मुलायम बना सकते हैं मुलायम बाल होने पर आप और भी सुदर दिखने लगेंगे तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा ऐसे और नुस्कित मैं लेकर आऊँगा तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद, थेंक्यू